बोचपुरी सुपस्टार पवन सिंग जी हाँ पवन सिंग ने तो जो कारनामा किया है वो शायद ही कोई कर सकता है इस बार का लोगसभाचुनाव कहीं न कहीं बोचपुरीया स्टार्स के लिए सबसे बड़ा माइने था जिस तरह अपनी मौजूदगी इस साल के लोगसभाचुनाव में दर्ज कराई है इस से पहले इतनी तवज्जो भोचपुरीया स्टार्स को कभी किसी लोगसभाचुनाव में नहीं दी गई जी हाँ शायद मोधी सरकार ने इनकी लोक प्रियता को भाप लिया था और इसको अच्छी तरह से बुनाया गया है फिर बात अगर भी हार की की जाए और पवन सिंग की योगदान को न गिना जाए ये तो उनके साथ बहुत बड़ी नाइनसाफी होगी तब ही तो पवन सिंग का हर जगे सम्मान हो रहा है भले ही लोगसभाचुनाव में पवन सिंग खड़े न हुए हो तो क्या लेकिन न खड़ा रहकर स्टार पवन सिंग में इतनी धुआधार कैम्पेनिंग की कि बिहार में अब तक सबसे अच्छे मारजीन से भाजपा जिती है और ये शायद पवन सिंग की प्रचार की बदौलत ही था कि भाजपा अब तक के लोगसभाचुनाव में सबसे अच्छे सीटे बिहार से ही मिली है और पवन सिंग के इसी योगदान को ध्यान में रखते हुए पवन सिंग को सम्मानित भी किया जा रहा है हर जगे से उन्हें बधाई के लिए संदेश आ रहे हैं और हो सकता है कि सपत ग्रहर समारों में पवन सिंग को भी एक गेस्ट के तोर पर बुलाया जाए क्योंकि मोधी सरकार ये जानती है कि आगे किस को किस तरह यूज़ करना है और अब मोधी सरकार और अमिशाह ने कहीं ने कहीं ये जान लिया है कि इन भोजपुरिया स्टार्स की ताकत क्या है भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिट के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले झालेदार गौसिट के लिएपुर्ण स्टार्स की तरह यूशाओ।